नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 2 दिसंबर 2023 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल प्रदेश कैबिनेट डिसीजन, कांस्टेबल भर्ती में महिलाओं को तीस फीसदी आरक्षण, औद्योगिक निवेश नीति में होगा संशोधन। मंत्रिमंडल की बैठक में पुलिस विभाग में आरक्षी के पद पर तीस प्रतिशत महिला आरक्षण प्रदान करने का निर्णय लिया गया और कांस्टेबल के बारह सौ छब्बीस पदों को भरने के लिए संशोधित स्वीकृति प्रदान की गई। हर अनाथ को सत्ताईस वर्ष की उम्र तक मिलेगा चार हजार जेब खर्च। सीमावर्ती क्षेत्रों के बत्तीस गांवों में सुदृढ़ होगी विद्युत अधोसंरचना। इन पदों को भरने की मंजूरी। बैठक में कृषि विभाग में कृषि विकास अधिकारियों के 40 पद, गृह रक्षक और नागरिक सुरक्षा विभाग में हवलदार प्रशिक्षकों के 10 पद भरने को भी स्वीकृति प्रदान की गई। इसके अलावा शिमला के चमियाना में Atal institute of medical super speciality के नेफ्रोलॉजी विभाग में सहायक प्रोफेसर के दो पद, आईजीएमसी शिमला में आर्थोपेडिक्स विभाग में सहायक प्रोफेसर का एक और जिला मंडी के नेरचौक स्थित लाल बहादुर शास्त्री राजकीय आयुर्विज्ञान महाविद्यालय एवं अस्पताल के ईएनटी विभाग में सहायक प्रोफेसर का एक पद भरने का भी निर्णय लिया गया। 40 नए वेलनेस सेंटर खुलेंगे। बिजली परियोजनाओं को परियोजनाओं में सरकार का शेयर बढ़ाने की मंजूरी। औद्योगिक निवेश नीति में होगा संशोधन। तो दोस्तों, ये थे हिमाचल प्रदेश कैबिनेट बैठक के डिसीजन। हिमाचल 140 करोड़ की लागत से 16 उद्योग होंगे स्थापित, 1200 लोगों को मिलेगा रोजगार। 140 करोड़ रुपए की लागत से 16 उद्योग स्थापित होंगे। राज्य एकल खिड़की स्वीकृति एवं अनुश्रवण प्राधिकरण उपसमिति ने इन परियोजनाओं की स्थापना की मंजूरी दी है। हिमाचल न्यूज़, हिमाचल पथ परिवहन निगम के कर्मियों को मिला वेतन, पेंशन भी जारी। हिमाचल पथ परिवहन निगम एचआरटीसी के 12,000 कर्मचारियों और 7500 पेंशनरों को शुक्रवार को वेतन और पेंशन जारी कर दिया गया। एचआरटीसी संयुक्त समन्वय समिति के अध्यक्ष मान सिंह ठाकुर और महासचिव खेमेंद्र गुप्ता ने बताया कि जेसीसी ने प्रदेश सरकार और निगम प्रबंधन ने चालक परिचालकों को वेतन और पेंशनरों को पेंशन महीने की पहली तारीख को जारी करने की मांग की है। हिमाचल वाहनों के लिए जीरो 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 एक नंबर की इस दिन से होगी ई नीलामी, न्यूनतम बोली पाँच लाख रुपए। प्रदेश में पहली बार लोग अपने वाहनों के लिए जीरो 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 एक नंबर प्राप्त कर सकेंगे। परिवहन विभाग चार दिसंबर से जीरो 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 एक नंबर के लिए ई ऑक्शन शुरू करने जा रहा है। इसके लिए पाँच लाख से न्यूनतम बोली शुरू होगी।
उत्तरकाशी में निर्माणाधीन टनल में सतारह दिन तक फंसे रहे रहने के बाद सुरक्षित बाहर निकले 20 वर्षीय विशाल शुक्रवार को हिमाचल प्रदेश के मंडी में बल्ह घाटी के बंगोट गाँव स्थित अपने घर पहुँचे। Municipal corporation Solan election, Solan में 4 दिसंबर को मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव अधिसूचना जारी। नगर निगम सोलन में मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव 4 दिसंबर को होंगे। चुनाव प्रक्रिया दोपहर 12 बजे नगर निगम सोलन कार्यालय में शुरू होगी। इसे लेकर जिला प्रशासन ने अधिसूचना जारी कर दी है। इसके तहत यदि निर्धारित दिन में कोरम पूरा नहीं होगा तो फिर चुनाव पाँच दिसंबर को होंगे। उपलब्धि चंबा की कंचन देवी बनी आईसीएफ आरआई आरई देहरादून की महानिदेशक। एचपीपीएससी न्यायिक सेवा की संयुक्त परीक्षा का परिणाम घोषित। हिमाचल को मिले आठ सिविल जज। प्रदेश को आठ नए सिविल जज मिल गए हैं। राज्य लोक सेवा आयोग ने शुक्रवार को न्यायिक सेवा की संयुक्त परीक्षा 2023 के नतीजे घोषित किए। एचपी पॉलिटिक्स राजीव बिंदल बोले, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह का तीन गारंटियाँ पूरी करने का बयान हास्यास्पद। प्रेस वार्ता के दौरान डॉक्टर राजीव बिंदल ने कहा कि 2022 का चुनाव हाईकोर्ट चुनाव कोई पुराना चुनाव नहीं है। प्रदेश के हर व्यक्ति के पास स्मार्टफोन है और उसमें माननीय मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस के बड़े बड़े नेताओं द्वारा दिए गए भाषण रिकॉर्ड किए गए हैं। बिलासपुर में सूखी पहाड़ियाँ होंगी हरी भरी। एक साल के कार्यकाल में वन विभाग में शुरू होगी, शुरू हुई नई योजनाएँ। हिमाचल में सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व में कांग्रेस सरकार 11 दिसंबर को एक साल का कार्यकाल पूरा करने जा रही है। चुनाव गारंटी और व्यवस्था परिवर्तन के दम पर सत्ता में आई सरकार अपने वादों पर कितनी खरी उतरी है और प्रदेश की पुरानी व्यवस्था में कितना परिवर्तन हुआ है। hpnews खाद्य आपूर्ति निगम ने मंगवाई सतारह हजार क्विंटल दालें, हफ्ते में पहुंचेगी राशन की सप्लाई। खाद्य आपूर्ति निगम के गोदामों में अठारह हजार क्विंटल दालों का स्टॉक उपलब्ध है। इसके अलावा खाद्य आपूर्ति निगम ने सतारह हजार क्विंटल दालों का ऑर्डर जारी किया है। प्रदेश के डिपो में दालों की सप्लाई भेजने के लिए खाद्य आपूर्ति निगम के पास भारी मात्रा में दालों का स्टॉक उपलब्ध है। खाद्य आपूर्ति निगम द्वारा मंगवाई गई सतारह हजार क्विंटल दालों की सप्लाई भी जल्द गोदामों में पहुँच जाएगी। धर्मशाला को आज मिलेगा नया महापौर। भाजपा से मोनिका संतोष तेजेंद्र कौर तो कांग्रेस से इन पर दाव। हॉट सीट के लिए भाजपा से मोनिका संतोष तेजेंद्र कौर तो कांग्रेस से कार्की नीनू रजनी पर दांव। 440 छात्रों ने गलत भरा बैंक खाते का विवरण, छात्रों को अब 15 दिन में अपडेट करना होगा आवेदन। एससी छात्रों के लिए पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत एनएसपी पर छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने वाले 440 छात्रों ने बैंक खाते का विवरण गलत भर दिया है। अब इन छात्रों को बैंक खाता अपडेट करने के लिए 15 दिन का समय दिया गया है। जेल के डर से 2008 से टीजीटी रेगुलर हाईकोर्ट की चेतावनी को दो दिन बाद विभाग से जारी किए ऑर्डर। hpnews बर्फबारी से केलांग मनाली रूट बंद, अटल टनल के आसपास से हिमपात से थमे गाड़ियों के पहिए। लाहौल घाटी में बर्फबारी के बाद अटल टनल होकर केलांग मनाली के बीच एचआरटीसी की बस सेवा बंद हो गई है। हालाँकि मनाली से अटल टनल नॉर्थ पोर्टल तक फोर बाई फोर वाहनों में सैलानी पहुँच रहे हैं, लेकिन कोकसर से आगे ग्राम्फू और दारचा से बारलाचा की तरफ़ सड़क बंद हो गई है। लाहौल स्पीति प्रशासन ने अटल टनल होकर सिसु की तरफ़ आ रहे पर्यटकों के लिए एडवाइजरी जारी की है। अटल टनल के नॉर्थ और साउथ साउथ पोर्टल के लिए के साथ तेलिंग, कोकसर, सिसु और गोंदला के ऊंचाई वाले रिहायशी इलाकों में आधा फुट तक हिमपात हुआ है। सीएम हेल्पलाइन हिम परिवार योजना को इनाम सचिव डॉक्टर अभिषेक जैन ने हासिल किए पुरस्कार। हिमाचल प्रदेश सरकार ने हाल ही में लेह में आयोजित digital transformation conclave and award 2023 के बारहवें संस्करण में दो प्रतिष्ठित पुरस्कार हासिल किए हैं। मंत्रियों का स्वागत खुद करेंगे डीसीएसपी। कैबिनेट में कुछ मंत्रियों ने की अनदेखी की शिकायत। जेलों के दौरे पर यदि कैबिनेट मंत्री आए तो अब डीसी और एसपी को उनका इस्तेकबाल खुद करना होगा। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में कुछ मंत्रियों ने यह शिकायत की। उनके जिलों के दौरे के दौरान डीसी ने उन्हें इग्नोर किया। इसके बाद यह तय हुआ कि सभी डीसी एसपी को ये निर्देश भेजे जाएँगे। राज्य सरकार व प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सहित तेरह स्टोन क्रशरों को हाईकोर्ट को नोटिस। हाईकमान जब चाहेगा उस समय करेगा, उस समय होगा मंत्रिमंडल विस्तार। सुक्खू। निजी बीएड कॉलेजों में भरी जाएँगी खाली चार खाली सीटें, चार दिसंबर से करें ऑनलाइन आवेदन। पंडोह डैम के पास वैकल्पिक सड़क मार्ग पर वाहन दुर्घटनाग्रस्त, एक की मौत, सात घायल। तस्वीरें आप देख सकते हैं। शिक्षा विभाग में चौरासी सीनियर असिस्टेंट बने सुपरिटेंडेंट, पदोन्नति आदेश जारी। तो दोस्तों ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।